नमस्कार, क्रांती औरेसा में आपका स्वागत है। एक सरोवर में विशाल नाम का एक कच्छुआ रहा करता था। उसके पास एक मजबूत कवच था। यह कवच शत्रों से बचाता था। कितनी बार उसकी जान कवच के कारण बची थी। एक बार भेंस तालाब पर पानी पीने आई थी। भेंस का पैर विशाल पर पढ़ गया था। फिर भी विशाल को कुछ नहीं हुआ। उसकी जान कवच से बची थी। उसे काफी खुशी हुई क्योंकि बार बार उसकी जान बच रही थी। यह कवच विशाल को कुछ दिनों में भारी लगने लगा। उसने सोचा इस कवच से बाहर निकल कर जिन्दगी को जीना चाहिए। अब मैं बलवान हो गया हूँ, मुझे कवच की जरूरत नहीं है। विशाल ने अगले ही दिन कवच को तालाब में छोड़कर आसपास गूमने लगा। अचानक हिरन का जुन तालाब में पानी पीने आया। धेर सारी हिरनिया अपने बच्चों के साथ पानी पीने आई थी। उन हिरनियों के पैरों से विशाल को चोट लगी, बहरोंने लगा। आज उसने अपना कवच नहीं पहना था, जिसके कारण काफी चोट जोड से लग रही थी। विशाल रोता-रोता वापस तालाब में गया और कवच को पहन लिया। कम से कम कवच से जान तो बचती है, नेतिक शिक्षा, प्रकृती से मिली हुई चीज को सम्मान पोरवक्स वीकार करना चाहिए वरना जान खत्रे में पर सकती है।